नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel SPG stock update पर। दोस्तों, अगर आपने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, कई दिनों से मार्केट लाल निशान में बंद होने के बजाय आज हरे निशान पर बंद हुआ है, तो काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी सुकून मिला। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, पूरा निफ्टी फिफ्टी के जो stocks हैं उसमें अधिकांशतर स्टॉक ग्रीन में बंद हुए हैं और जबकि कुछ को छोड़ के वो रेड में हुए हैं। जो आज के रेड में बंद हुए हैं वो मेटल्स, स्टील, अलॉयज इस टाइप के stocks हैं और बाद बाकी के आप देख सकते हैं 80% स्टॉक जो निफ्टी फिफ्टी का वो गेनर्स रहा है और 20% का लूजर्स रहा है। तो और इसमें सारे फार्मा शेयर्स भी हैं, बैंकिंग शेयर भी हैं और ऑटो सेक्टर के भी शेयर हैं। HDFC Bank है और कई सारे बैंक हैं। तो इसी को देखते हुए आज हमने दो बैंक पिक किए हैं जो अभी हम आगे बताएं। दोस्तों, आज का अपना पहला शेयर है IndusInd Bank Limited. IndusInd Bank Limited was incorporated in 1994 as a commercial bank under the Banking Regulation Act 1949 और पूरे ऑल ओवर इंडिया में ये बैंक ऑपरेट करती है, जिसका मार्केट कैप है सड़सठ हज़ार आठ सौ उनचास करोड़ का और जो इसका शेयर प्राइस है आज का आठ सौ पचहत्तर रुपये का और जिसका हाई है बारह सौ बयालीस और लो है आठ सौ ग्यारह। ये दोनों बावन वीक हाई एंड लो हैं, जबकि दस रुपये की फेस वैल्यू का ये स्टॉक है और काफ़ी अच्छी बैंकिंग फैसिलिटी ये बैंक देती है। और company median sales growth is twenty one point three four percent over the last ten year से काफ़ी अच्छी सेल्स ग्रोथ है। और इसके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो HDFC Bank और कोटक बैंक, ये सारे कॉम्पिटिटर्स हैं। बाकी बैंक ने दिसंबर में सात हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था, काफ़ी अच्छी अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया है बैंक ने। और बात की जाए इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो promoters के पास इसके 16.53% की होल्डिंग्स है, बाकी एफ आई आई के पास 47.65% की होल्डिंग है, डी आई आई के पास है इसकी 20.22% और बाद बाकी का पब्लिक के पास 15.6% की होल्डिंग है। तो काफ़ी अच्छी शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है, जिसमें कि टॉप होल्डर्स हैं इंडसइंड इंटरनेशनल होल्डिंग्स लिमिटेड जिसकी बारह दशमलव पाँच नौ परसेंट की होल्डिंग है और इंडसइंड लिमिटेड जिसकी तीन दशमलव नौ तीन परसेंट की होल्डिंग है। तो promoters के पास काफ़ी अच्छी होल्डिंग है। बात बाकी डी आई आई के पास होल्डिंग, डी आई आई में लाइफ इंश्योरेंस और life insurance corporation of India L I C की भी पाँच दशमलव तीन नौ परसेंट की होल्डिंग है। S B I E T F Nifty fifty का भी दो दशमलव छः पाँच परसेंट का है। I C I C I Prudential life insurance का एक दशमलव आठ दो परसेंट की होल्डिंग है। Nippon Life India trustee limited account का भी एक दशमलव दो दो परसेंट की होल्डिंग है। तो काफ़ी अच्छी डी आई आई की होल्डिंग्स है इसमें और काफ़ी अच्छा स्टॉक है, तो ज़रूर इसे इसमें खरीदारी करें और शॉर्ट टर्म में अच्छा पैसा दें। दोस्तों, जो अपना सेकंड स्टॉक है वो HDFC Bank Limited. The Housing Development Finance Corporation Limited was among the first to receive an in principle approval from the Reserve Bank of India to set up a bank in the private sector. HDFC Bank जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और काफ़ी अच्छी बैंक है और सबसे दिग्गज बैंक है प्राइवेट बैंक में, जिसका Balance sheet size stood at पंद्रह लाख तीस हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ का इसका बैलेंस शीट साइज है। काफ़ी दिग्गज बैंक है ये। और जो इसका कंप्लीट मार्केट कैप की बात की जाए तो इसका मार्केट कैप है सात लाख साठ हज़ार तीन सौ चालीस करोड़ का और इसका जो करंट प्राइस है तेरह इकहत्तर रुपए का। और जो इसका हाई एंड लो है सत्रह पच्चीस और बारह बानवे का लो है। काफ़ी अच्छा स्टॉक है, फेस वैल्यू एक रुपए की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है। और जो इसके जो company has delivered good profit growth of 19.96 percent C A G R over last five year, तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कंपनी ने डिलीवर किया है। और जो इसकी कॉम्पिटिटर है H D F C bank, Kotak bank, उसमें सबसे ऊपर ये बैंक आता है। और दिसंबर में कंपनी का दिसंबर में बैंक ने जो रेवेन्यू जनरेट किया है वो चौंतीस हज़ार पाँच सौ अठासी करोड़ का है और जो फाइनेंशियल प्रॉफिट है वो पाँच हज़ार चार सौ इकतालीस करोड़ का है। बात की जाए इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो वो भी काफ़ी दमदार है, काफ़ी अच्छे आंकड़े हैं। promoters के पास पच्चीस दशमलव आठ परसेंट की होल्डिंग है, वहीं एफ I I के पास सैंतीस दशमलव सैंतालीस परसेंट की होल्डिंग है, डी I I के पास भी अच्छी खासी क्वांटिटी है तेईस दशमलव एक पाँच परसेंट की, बात बाकी पब्लिक के पास तेरह दशमलव छः एक परसेंट की होल्डिंग है। तो बात की जाए जो मेन मेन जो इसके promoters हैं वो housing development finance corporation limited indirect foreign holding के पास उन्नीस दशमलव पंद्रह परसेंट की, H D F C investment limited के पास छः दशमलव पैंसठ परसेंट की। और बात की जाए इसकी डी I I की होल्डिंग की तो इसमें S B I E T F Nifty fifty का भी तीन दशमलव निन्यानवे परसेंट का हिस्सा है और life insurance corporation of India का भी दो दशमलव छः तीन परसेंट का, I C I C I prudential blue chip fund का भी एक दशमलव तीन आठ परसेंट का, यू टी I का भी है एक दशमलव तीन पाँच परसेंट का। तो काफ़ी अच्छी डी I I holdings है HDFC Bank की। तो अगर आपको लगता है कि इस शेयर में कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तो ज़रूर इन्वेस्टमेंट करें, अपने adviser से सलाह लें और ज़रूर इन्वेस्टमेंट करें और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करें। जबकि IndusInd Bank में शॉर्ट टर्म में अच्छा पैसा बनेगा और अच्छे बैंक हैं, दोनों ही अच्छे बैंक हैं, तो इनमें सोच समझ के ज़रूर इन्वेस्ट करें। और आखिर में अपने चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारे नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपका आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों अगर आपको लगता है इन्वेस्टमेंट करना है तो आप अपने खुद की रिसर्च कीजिए और अपने खुद की निर्णय लीजिए, दूसरों के कहने पे कभी मत जाइए। आप पैसा आपका है, आपको इन्वेस्ट करना है। और आखिर में thank you दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर लिखिए, लाइक कीजिए। Thank.